तो हेलो मेरे दोस्तों, आज मैं आप लोगों को Engine Oil से रिलेटेड कुछ खास जानकारी देंगे ताकि आप लोगों को पता चले आपने जो Engine Oil अपना गाड़ी में डाला है वो एक्चुअली बाइक का Engine Oil है या स्कूटी का Engine Oil है। तो इस चीज़ का जो कन्फ्यूजन है इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। और इसके साथ साथ ही मैं और दो तीन बात करेंगे। इधर Engine Oil के पीछे जो इधर जैसो का जो प्रिंट दिख रहा है, ये जैसो का प्रिंट क्यों लगाया गया है और इसका मतलब क्या है, और इसके साथ ही साथ ma2 और mb एक क्या चीज है और इसका बीच में क्या डिफरेंस होता है और कौन सा Engine Oil बाइक में डालना चाहिए और कौन सा नहीं डालना चाहिए और क्यों डालना नहीं चाहिए और स्कूटी में कौन सा डालना चाहिए और कौन सा नहीं डालना चाहिए, क्या क्या प्रॉब्लम होता है। तो इसी टॉपिक पर मैं आप लोगों को दो से चार जानकारी देंगे ताकि आप लोगों को गाड़ी के लिए कौन सा Engine Oil डालना चाहिए ये बात को लेकर कभी भी प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे दोस्तों, जाने अनजाने आप अपने बाइक में स्कूटर स्कूटी वाला Engine Oil बार बार डाला रहे हो, आपको खबर तक नहीं है। बहुत सारे मैकेनिक को भी इसके बारे में बिल्कुल भी पता नहीं होता है और इसी प्रॉब्लम को लेके मैं आप लोगों से इस वीडियो में फुल डिटेल के साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग देखो प्रॉब्लम के शुरुआत होता कहाँ से। जैसे कि मैं आपको पहले ही बता दिया, तो इधर आप लोग देख सकते हो ma2 का साइड में क्या लिखा दिखाई दे रहा है आपको, जे ए एस ओ जैसो। और दूसरा डब्बे में भी देख लेता हूँ थोड़ा। तो मेरे दोस्तों देख सकते हो ma2 का ठीक नीचे के साइड में इधर देख सकते हो जैसो लिखा ही दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले शुरुआत होता है जैसो के साथ। तो काफी सारे दोस्तों को लग रहा है कि जैसो क्या है, तो मैं आपको समझाता हूँ। जैसो का फुल फॉर्म है J for Japanese, A for automotive, S for standards, O for organisation. तो जैसो एक संस्था है जिसका काम होता है कि जो भी Engine Oil हम हमारे टू व्हीलर में डालते हैं उस Engine Oil का केमिकल कॉम्पोजिशन क्या होगा, उसे किस तरह से बनाया जाएगा, Engine Oil बनाने का प्रोसीजर क्या होगा, इसका जो स्टैंडर्ड है वो जैसो ही सेट करता है। और उस स्टैंडर्ड के हिसाब में जो जैसो है वो Engine Oil को चार अलग अलग रेटिंग देता है। तो ये जैसो का चार रेटिंग आप लोग अपना स्क्रीन में देख सकते हो। तो rating number one Jaso M A, और rating number two Jaso M A one, और rating number three Jaso M A two, और rating number four Jaso M B. तो मेरे दोस्तों ये जो चार रेटिंग है ये आपका Engine Oil के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सबसे पहले ये जैसो क्या करता है, Engine Oil के ऊपर clutch friction टेस्ट करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और इसी के साथ साथ तीन और अलग टेस्ट करता है। तो इसमें से एक होता है डायनामिक फ्रिक्शन टेस्ट, और दूसरा नंबर में होता है स्टैटिक फ्रिक्शन टेस्ट, और तीसरे नंबर में होता है स्टॉप टाइम टेस्ट। और इतने सारे टेस्ट करने के बाद और इसके जो रिजल्ट आता है इसके अकॉर्डिंग Engine Oil का जो रेटिंग है वो मिल जाता है। तो पहले हम बताना चाहेंगे ए में, ma1 और ma2 के बारे में। तो जैसे कि मेरे दोस्तों आप सबको पता ही है कि बेसिकली हमारा बाइक में जो clutch असेंबली होता है वो ड्राई नहीं होता है, वो वेट होता है, जैसे कि wet clutch असेंबली होता है। तो जो हमारा engine, gearbox और उसके साथ साथ जो clutch असेंबल होता है इसके लॉन्ग लास्टिंग करने के लिए जरूरी होता है Engine Oil, जो कि हम लोग अपना बाइक में डालता है। तो ये जैसो एम ए जो कैटेगरी होता है इसका काम होता है हमारा बाइक का जो clutch प्लेट और प्रेशर प्लेट और उसके अंदर जो स्प्रिंग वगैरह होता है इसको अच्छी तरीके से लुब्रिकेंट करना। और इसके साथ साथ engine के अंदर और जितना भी गिराड़ी होता है इन सबको, जितना भी चीज़ होता है उन सबको लुब्रिकेंट करता है, जैसे कि engine का लाइफ परफॉर्मेंस बेहतर होता है। और इसके साथ साथ M A one, M A two और एम ए जो कैटेगरी होता है, इन तीनों में से जो एम ए होता है ये सबसे मीडियम कैटेगरी का Engine Oil होता है और इससे थोड़ा सा बेहतर होता है ma1। और फाइनली सबसे बेहतर होता है जो एकदम फोर स्ट्रोक मोटरसाइकिल के लिए बनाया जाता है वो होता है ma2, Jaso ma2। तो मेरे दोस्तों ये जो ma1, ma2 और एम ए, ये जो तीन कैटेगरी होता है, तो इन तीनों कैटेगरी में से मेरे को जितना जानकारी था मैं आप लोगों को बता दिया। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को थोड़ा बहुत समझ में आया। तो अभी बात करेंगे Jaso mb के बारे में। तो मेरे दोस्तों Jaso mb को बाइक में क्यों नहीं डाला जाता है, क्योंकि Jaso mb जो Engine Oil होता है वो बेसिकली हमारे स्कूटी के लिए बनाया जाता है। इनका जो फ्रिक्शन मॉडिफायर होता है वो हमारे स्कूटी के engine के हिसाब से बेहतर फ्रिक्शन परफॉर्मेंस देता है और इस फ्रिक्शन को रिड्यूस करता है जो कि स्कूटी में जरूरी होता है, और जैसे हमें स्कूटी से कुछ हद तक माइलेज मिल जाता है। तो इन चारों कैटेगरी में से सबसे जो लोअर कैटेगरी होता है वो होता है Jaso mb कैटेगरी। तो मेरे दोस्तों ये जो Jaso mb है इसको अगर बाइक में डाला जाए तो क्या होगा, आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि बाइक के engine के अंदर जो clutch प्लेट होता है उसको बहुत नुकसान पहुंचाता है और इसके engine के अंदर बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है और इसके वजह से engine हीट भी होता है। तो इसके लिए मैं आप लोगों से सजेस्ट करेंगे तो Jaso mb जो कैटेगरी होता है वो आप लोग बस स्कूटी के लिए यूज़ करें, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आप लोगों को, क्योंकि ये जो Jaso mb है इसको बस स्कूटी के लिए ही बनाया जाता है और इसको स्कूटी में यूज़ करना चाहिए, इसको बाइक में ना डालो तो बेहतर है। और बाइक के बात करें तो आप लोग Jaso ma2 को निश्चित डाल सकते हो अपना बाइक में। तो मेरे दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को इतना तो पता चल गया कि कौन सा Engine Oil अपना बाइक के लिए है और कौन सा Engine Oil स्कूटी के लिए यूज़ करना है। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पूरा समझ में आया। तो मेरे दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही है। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अपना दोस्तों के पास शेयर भी कर देना। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।